यहां पर सेंटरेस का आर यह हो गई, आर यह हो गई, तो यह हो गई 2R, अगर आप चाहें इत नहीं शोड़ें, वदना अगर आर आप कॉमन ले ले लें, तो पाई प्लस 2 unit, यह आज से आपकी प्रोटेक्टर की पेरिमेटर का हमने फॉर्मूला बना गिया, अब बताओ यह क हम पढ़ रहे थे, area related to circle, और आप अपनी स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, important MCQs question, जैसे के आप जानते हैं, साल का pattern पूरा change है, सारे question MCQs में आने वाले हैं, तो इस chapter का जितना भी concept है, मैं आपको फॉर्मूला सारे पढ़ा चुका हूँ, area related to circle से जितने भी फॉर्मूला थे, length of art, number of revolution, area of sector, और area of segment, यह सारे मैंने आपको concept पढ़ा दी हैं, तो देखते हैं किस तरीके के MCQs इस पर आते हैं, कैसे MCQs question होते हैं, back to back वही question आज में लोग करने वाले हैं, तो start करते हैं question number one से, जिसमें एक नया concept आपको सीखने को मिलेगा, perimeter of a sector of a circle, whose central length is in 90 degree and radius 7 cm is, अब यह sector की perimeter कब से पूछने लगे हैं, अगर आप जितना concept मैंने पढ़ाया है, अगर उस तो आपने ठीक से पढ़ाया है, तो question आप आराम से कर लेंगे, देखिए sector ऐसे ही तो बनता है, तो perimeter कौन सी हो गई, perimeter मैं आपको यहाँ पर बताना चाहूंगा, कौन सी perimeter हो गई, द सेक्टर की perimeter बन जाएगी, जैसा कि आप फिल्कु साब साब देख पाएगे, तो क्या हम perimeter का formula ही generate ना कर लें बच्चों, यह बार बार सवाल है, मैंने तो formula ही बना रखा है, perimeter of sector का, तो perimeter of sector होगी, length of arc, और फिलस, जो radius, एक आर यह दिख रही, और एक आर यह दिख रही, बात अब इसकी value निकाल लीजे, theta की value दे रखिए, 90 degree, 180 का 180, pi की value 22 upon 7, वही, mcq में जितना आप जल्दी calculation कर सकते है, उतना जल्दी कर लीजे, कोई भी इसमें आपको language नहीं चाहिए, कोई अच्छा-च्छा work नहीं चाहिए, जितना गंदा कर सकते है, उतना गंदा करो, बस answer न बहुलो, होता है 25, option number B is correct, 25, अराम से answer निकल आएगा, तो यहाँ पे जो नई चीज आपको पढ़ने को मिली है, यह किसी book में नहीं लिखा है, अच्छे सवाली नहीं थे, इस बाद pattern change हुआ है, तो question नहीं नहीं देखने को मिलेंगे, तो perimeter of sector equal to yard report, theta upon 180 pi r plus 2 r, बात ठत्म हो कोई direct formula कहीं मिलेगा नहीं अपको, हम बना के देंगे आपको इस type के जितनी भी short tricks हैं, आज आपको इस lecture में मिलेंगी, किस तरीके से हम MCQs को short तरीके से करें, और किस तरीके से छोटी-छोटी चीजों के formula बनाएं, जैसे के दूसरे question है, area of a circle that can be described in square, यहाँ भी मैं आपको यह circle, इस तरीके से मालनीजिए, इस circle, इस square की side a, मालनीजिए सारी a, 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 तो मुझे बताइए, यह जो इसके center से पास होके जाएगी, यह center है, circle का, तो यह क्या होगी diameter, जितनी यह diameter होगी, उतनी तो यह side होगी a, और diameter होती है 2 into radius, तो जो circle की diameter होगी 2 into radius, वो square की side के ब दे रहा हो पूरा, और divided by 2, याद रखना ही है, यह concept आपको मिले कहीं तो बताइए, जब भी कोई circle, किसी square के अंदर inscribed करोगे, जब भी कोई circle बच्चो, inscribed करोगे किसके अंदर, square के अंदर, तो उसकी जो radius होगी circle की, वो square की side का आजा कर दो, और अगर आपको radius दे रखिए circle की, तो आप क्या करो, उस radius का double कर दो, square की side निकल आएगी, square की side है, 10, obviously बात है, radius हो जाएगी, 10 divided by 2, यानि के 5 cm, ऐसे सवाल खेगे, NCRT में नहीं है, यह आज आपको concept सेखना के मिलेंगे, चार option दे रखिए हैं और option देखके बदा लगता है, calculation किस approach पे लगानी है, pi की value solve नहीं करने हैं, because सारे option are in the form of pi, area जल्दी से निकल लीजे, pi r square होता है, तो r का square हो जाएगा 25, पांच ही तो आएगा 5, 25, 5 cm square, option number d is correct, यहां से note दरने वाली बात है, r equal to side of square divided by 2, formula लिख लो, बात के तम खला, कहीं भी आए, उड़ा देना, तीसरा बाला देखो, the perimeter of a square circumscribing a circle, of radius a unit, यह a unit है, फिर से वही कहानी, फिर से वही कहानी, एक square, उसके अंदर circle, ऐसा करके कुछ माल बेर, क्या बता है, सही है, यह उसकी diameter, अब radius दे रखिए, radius 2r, यानि के diameter बराबर होती है side, तो अब side कितनी होगे square की, वही double कर देंगे इसका, 2a आगई, अभी जो trick पढ़ाई थी, वही trick इसमें लगड़ी, वही side का double कर दोगे, sorry, radius का double कर दोगे side आजएगी, और side का आदा कर दोगे radius आजएगी, side होगी 2a, पूछे किया, square की perimeter, square की perimeter का formula बच्चे, बच्चे को याद होगा, 4 into side, 4 sided होती है, side की value is 2a, answer होगे 8a, देख रहे हैं, आप 9 नहीं तरीके के question mc को जोगे बनेगे, centimeter square नहीं है, तिर्फ centimeter, 8a unit option number 3, बहुत अराम से हो जाएगा, question number 3, तो हो गया यह, question number 4 देखो, the perimeter of a sector with radius 10.5 cm and sector angle system, यह आप खुद निकाल लगो, because अभी मैंने एक सवाल करके दिखाया था, perimeter का formula क्या था, theta upon 185r plus 2r, अब इसी बात है, यह sector होगे, perimeter क्या होगे, यह वाली लाइन, यह वाली लाइन, और यहां से यहां तक की arc, आजाएगी perimeter, sector angle दे रखा है, radius दे रखा है, perimeter निकाल लो, खतम हो जाएगी बात, answer निकाल के, खुद करिए, question number 5, in a circle of diameter 42 cm, corresponding figure बना लेते हैं, क्या दिक्कत है, diameter बेले centimeter, if an arc subtend an angle 60 degree, एक arc है, जो 60 degree के angle subtend कर रही है, भाई, diameter 42 है, तो radius 21 हो जाएगा, पहले लिख लो, because mtq दे दिखाने की कोई भी जरूद नहीं है, पाई की value 22 upon 7, यह length of the arc पूचर, length of the arc होता है, theta upon 180 into pi r, formula पढ़ा चुके है, theta की value हो गई, 60 upon 180, pi की value 22 upon 7, into radius हो गई, या p 21, 7, 3s are 21, 3s are 18, 3s are 3 cancel है, देख रहे हो, seconds के अंदर question हो जाएंगे, seconds के अंदर, 22 cm, option number c is correct, तो से c correct हो गया, बाद समझा गई, बहुत ही easy mcq, यह question है, दमदार, the perimeter of a sector of radius, 5.2, यानि कि यह radius है, और यह perimeter sector भी, कह रहा है area बताओ, तो पहले तो theta निकालना पढ़ाएंगा, theta है नहीं, लेकिन यहाँ पर calculation में बच्चे चूप करते हैं, इस question को बहुत धिहान से देख लेना, बहुत धिहान से, देखो कि calculation किस type की में technique लगाने वालों मदा आजाएगा देखकर, यह को perimeter अभी मैंने पढ़ाई दी क्या होती है, एक तो length of the arc, theta upon 180 pi r, और radius का double, तो यह perimeter देरखी है, 16.4, theta मालूम नहीं, 180, pi को अभी में value नहीं रगवा रहा हम, because area में भी pi आएगा, तो यह चूक मत करो कि अभी से pi रगवाओ, radius रगवादव 5.2, plus 2 radius 5.2, 16.4, ध्यान देना, 5.2 की multiply अगर 2 से कर दोगे, तो 10.4 आएगा, तो इस 10.4 को plus से माइनस में लियाए, उससे अच्छा है रहेगा, कि इज़र का जो हम LCM लेंगे, उससे तो better रहेगा, इसको माइनस में ले जाएगा, एक 180 के साथ LCM लोगे, उसकी multiply कर आओगे, तो फस जाओगे, बहुत बुरे, तो इधर minus में लियाओ, 10.4, देखो इसकी multiply इससे कर आओगे, 10.4 तो बनेगा, इसको minus में लियाओ, क्या बचेगा, इधर जल्ली बोलो, ठीटा अपॉन 180, पाई, चाओँ तो और को किसे solve करा लेते, बना आरी रख देते, चलो 5.2 बचाओ, कोला पॉइंट 4 से 10.4 गया, कितना बचा, यह बचा 6, सिर्फ 6, multiplied by 180, और 8 भी डिवाइड में आजएगा, स्वरी 8 नहीं है, वो 8 बोलके ठीटा, तो डिवाइड में आएगा, पाई इंटू 5.2, तो इतना बड़ा ठीटा, इतना मुश्किल ठीटा, अरे अभी देखना जा दो, तो ज़्यादा दिमाग एक्स्टा लगाने की जरूद नहीं, फाल्टू का भी बता दे रहे हैं, इस प्राइप का जब भी सवाल है, ठीटा ऐसा आ रहा है, ऐसी रहने तो पाई को मत रखो आख, क्या बुचा है, area of the sector, क्या होता है area of the sector, ठीटा पॉन 360, पाई आर इस square, पाई से पाई खला से, यह रहा पाई, पाई से पाई हो गया, शहीद, शहीद हो गया भई यह, 180, 2 जा, 2, 3 जा, तो यह बचा 3, यह बचा 5.2 दो बार उपर, 5.2 दो बार था और नीचे भी 5.2 है, भई, मुझे ऐसी जगा बता दो, जहां मुझे multiply करने की जरूद पड़ exact, कुछ बच्चे का करते हैं, यही पर पाई की वैल्यू रखवाते हैं और decimal में खेलते रहते हैं, decimal में ही गुम हो जाते हैं, calculation का तरीका सीखो मुझे यहां से, इसी type से आपको सवाल करने है, question number 7, if the perimeter of a semi-circular protractor is 72 cm, पाई की वैल्यू 22 upon 7 रखनी है, it is 22 upon 7, okay, then the diameter of the protector, तो पहले प्रोटेक्टर की भी एक शॉर्ट ट्रिक बता दे रहें, प्रोटेक्टर ऐसा ही तो होता है बच्चो, अगर इसको complete करें तो यह पूरा सर्कल ना हो जाता, आँ सर बात तो सही है, तो प्रोटेक्टर की जो perimeter होगी, फॉर्मूला लेख लेना, perimeter of protector, डारेक्ट बता र हो जाती है, यह वली, यह भी तो आएगी perimeter में, यहाँ पे center है, इसका R यह हो गई, R यह हो गई, तो यह हो गई 2R, अगर आप चाहें इतना ही छोड़ दें, वरना अगर R आप common ले ले लें, तो पाई पिलस 2 unit, यह आज से आपकी protector की perimeter का आपने formula बना दिया, अब बताओ, यह कहीं के time में लिखा हुआ हो, कहीं book में हो तो दिखाओ, यह formula लगाओ, अंसर निकालो पट से, कोई दिक्कत ही नहीं आएगी किसी भी तरीक की, if the perimeter of a semicircular protector is 72 cm, protector की value 72 है, protector की perimeter की, क्या formula है, R, R हमें मालूम नहीं है, πाई की value 22 upon 7, पिलस 2, यह है short tricks, equal to 72, LCM ले लिजेगा it is 2, it is 2, 7 to the 14, 14 में 22 जोड़ोगे, 36 upon 7, 72, 36 to the 72, और 7 to the 14, radius की value आगई 14 cm, और हमसे पूछी थी diameter, और विसकी बाद है, diameter radius का डवल होती है, 28 cm, option number C is correct, option number C is correct, आगे चलते हैं, question number 8 देगे, if the radius of a circle is double, the area becomes, area becomes 4 times, कुछ करने की दिरूद नहीं है, अगर मेरे पढ़ाईगों बच्चों को इस question में पैन उठाने की दिरूद पढ़गे, तो उसने पढ़ा ही नहीं है, फिर नहीं पढ़ा, देखो area का formula सुन लो, अभी यहां पर यह question ही नहीं बताऊंगा, मैं इस question की पूरी family बताऊंगा, equal to pi r square होता, pi क्या है, हम तो पूरा mathematics को deep में समझते है, constant है, area depend करेगा radius के square पे, radius के square पे, radius बढ़ेगी तो area square में बढ़ेगा, radius कम होगी तो area square में कम होगा, अगर कोई बोला, radius को double कर दिया, मतलब 2r कर दिया, answer 4 आएगा, 4r square, तो पहले तो square में बढ़ेगा, तो square में भी कम होगा, तो कुछ example इस तरीके से बता देता हूं directly, अगर radius 2 times करोगो तो area 4 times, radius 3 times बढ़ागो तो area 9 times बढ़ेगा, radius 6 times बढ़ागो तो area 36 times बढ़ जाएगा, अब इसका ultra करते हैं, अगर radius को half करोगो तो area 1 4th हो जाएगा, अगर radius को 1 3rd करोगो तो area 1 9th हो जाएगा, अगर radius को 1 4th करोगो तो area 1 16th हो जाएगा, 16 बढ़ागो तो square में बढ़ता है, square में कम होता है, यहां से इस बात को समझे, कभी-कभी ratio भी पूछ सकता है, कभी हमने radius double कर दी, तो original area का और न जाएगा, पाई 4 R square, R square से R square cancel, पाई से पाई cancel, 1 by 4 अगया, नय वाले area 4 गुना, पुराना वाले area 1, उसका 4 times बढ़ गया, ratio की form में भी पूछ सकता है, इस बात को याद रखना, ratio भी पूछ सकता है, अराम से निकाल लोगे, कोई दिक्कत आईगी ने, question number 9, वही जब ऐसा question आता है, तो बड़ी खुशी होती है, कि हाँ कुछ तो पढ़ाया है, if the sum of the circumference is of two circles, with radius R1 and R2, is equal to the circumference of a circle with radius R, दो छोटे circle को इसकी radius R1, इसकी radius R2, इनकी circumference मिला कर, एक circle बनाये गया, तो इसकी radius R है, इस R का, इस R1, R2 से क्या relation होगा, मैं आपको पढ़ा चुगा हूँ पह पहली lecture में पढ़ाया है, याद करो, तो resulting circle की radius R equal to R1, R2 होगी, एक तो बच्चे, इसको करनी पाएंगे 90%, कुछ करेंगे भी तो पूरी equation बनाएंगे, और आपके teacher ने आपको oral ही पढ़ाई थी, ये बात, proof करके दिखाई थी, चलो फिर से याद दिलाता हूँ, इस वाली की circumference क्या होगी, 2 pi R2, दोनों की circumference को मिला कि तीसरा वाला बन रहा है, 2 pi R, 2 pi common ले लो, R1 पिलस R2 बचेगा, equal to ये 2 pi R हो जाएगा, 2 pi से 2 pi cancel हो जाएगा, R1 पिलस R2 की value क्या जाएगा, तो option number A is correct, बाकी तीनों गलत हैं, समझ गए बात को, तो बहुत easy question आ रहे हैं, पढ़ा and square field are equal, एक circular field है और एक square field है, दोनों का area बराबर है, मैं क्या कह सकता हूँ कि अगर इसकी radius R है और इसकी side A है, तो ये लिख सकते हैं न, pi R square बराबर, side into side, यानि के A square, square का area ये होगा, circle का area ये होगा, if the area of the square field is 480 meter square, अगर square field का area 484 है, कोई दिखकर नहीं है, pi R square, तो diameter बताओ, circle की radius निकाल ले रहे हैं, देखरो न, कितना simple है, दोनों का equal है, equal कर दिया, तो 22 upon 7, R square बराबर, 484 upon, ठीक, 484, तो R square की value हो जाएगी, 484 divided by 22, direct 22 से divide हो जाएगा, 11, 11 करके कर लेंगे, 11, 2, 22, 11, 4, 44, 11, 4, 44, 2, 2, 2, 2, तो R square की value हो गई, 22 into 7, ठीक हो रही ही बात, 11, 2, 11, 4, 4, पर बचा, 11, 4, पर बचा, 12 into 7, हमसे पूचा क्या है, हमसे पूचा है, देंदा diameter of the circular field, तो diameter कितनी होगी, तो R, बराबर हो यह, 70, 14, 14, 44, carry 1, 70, 14, 154, root में, डबल करेंगे, तो दिक्कत आएगी, कुछ गड़ बढ़ लग रही है, चलो, फद से करके देख तेहें, कुछ गड़ बढ़ तो हुई है, ओ, हो, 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 area equal करा दिया, देखा ही नहीं, master ने, बड़ी गड़भड होगे भी बड़ी गड़भड होगे पढलने न चाहिए पहले ध्यान से पेरियमिटर एक्वल बोल रहा है भ़ी दोनों की तो सर्कल की पेरिमेटर की सर्कंफेरेंस होती है टू भाई यार और स्कवाइर की पेरिमेटर 4 इंटू साइड होती है if the area of the square field और अपरे question है भही है यह area square का दे रखा है पहले area होता है side into side अलग निकालो पहले side निकालो area दे रखा है 484 और यह होता है side का square side बराबर हो जाएगी under root 484 जो की होता है 22 का square side की value अगई 20 cm अब यह given दे रखा दामे square की perimeter और circle की perimeter बराबर है अब रखो यहाँ पर 2 22 upon 7 into r और यह है 4 into side side 22 22 से 22 cancel हो गया 22 is a 4 हो गया 7 multiply में जाएगा तो radius बराबर आजाएगा 7 to the 14 cm हमें चाहिए ते diameter 14 का double कितना हो जाएगा 28 cm option C is correct समझ आगई बात उन्होंने बोला था कि area दे रखा है perimeter equal है हमने perimeter ही ले लिया तो sorry area ही ले लिया था उस time इस तरी ही इकड़ बढ़ हो गई दी कोई बात नहीं है इस तरीके से question हो जाईगा next पर आ जाते है question number 11 if the diameter of a semi-circular protractor तो perimeter बता है अभी protractor की perimeter का formula हमने बताया था आपको 5 r आदी circumference 2 r semi-circular की diameter दे रखी diameter कादा radius कर लो answer निकाल लो यह आप homework में करिये खुद से question number 12 में आएगा मदा race track is in the form of a circular ring whose outer and inner circumference are this and this क्या मतलब वो दे को बताता है एक ऐसा है एक ऐसा इस वाली radius को r1 मान लेते हैं तो circular ring है उनके बीच में एक track बन रहा है यह रास्ता आइस पे लोग चल रहे होंगे भाग रहे होंगे इस तरीके से किसी stadium में ऐसे ऐसे करके रास्ता आइए पूरा कह रहे हैं अगर बाहर वाले circle की circumference 396 है अंदर वाले की 352 है तो width बताओ अब width बताओ कैसे आईगी देखो ध्यान देना यहां से यहां तक की radius ले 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 बड़े वाले circle यह और छोटे वाले circle की radius ले ले दोनों को minus करा दें तो यह width आजएगी यह वाली width समझ गया बच्चा सोचे का सर पहले इसकी circumference का formula रग देते है 2 pi r और इसको इसकी बराबर कर देते है इसकी radius निकल आईगी और इसकी circumference का formula लग देते है 2 pi r इसको 352 के बराबर कर देते है इसकी radius निकल आईगी दोनों को minus करा ले है हाँ बिलकुल बात सही है आराम से हो जाएगा इसे सवाद लेकिन हम इससे भी short बता देते हैं आपको हम क्या कर रहे हैं पहले वाली की circumference 396 माइनस छोटे वाली की circumference 352 करा रहे हैं बड़े वाली की radius को capital R मान रहे हैं तो 2 pi capital R हो जाएगा छोटे वाली की small R मान रहे हैं तो 2 pi small R हो जाएगा आसे लिख सकते हैं कि नहीं direct minus point आसर बिल्कुल लिख सकते हैं 396 से 352 जाएगा 3 से 2 जाएगा 4 बचेगा 9 से 5 जाएगा 4 बचेगा 44 2 pi common ले ले R minus R बचेगा यही तो हमें निकाला है हम radius अलग लग क्यों निकाला है 2 से 2 cancel हो गया R minus R और यह 7 multiple हो जाएगा 7 cm option number C बचेगा आर minus R यही तो width थी आर minus R तो direct ही width आगे 7 cm अलग-अलग आपको यह radius निकालने कि जरूरत क्या है मुझे यह बता दो radius तो पूछ नहीं रहा न यह head trick इस से भी आप आसानी से मतलब time अपना बचा सकते हैं देख लीजेगा किस तरीके दे question आप करें तो ज़्यादा बेटा रहा the area of the largest square that can inscribed in a circle अब उल्टा हो गया भई circle यह है इसके अंदर है square इसका भी relation अपना आपको बताएंगे यह circle का center होता है जो square का diagonal है याद रखना अगर कोई square किसी circle के अंदर inscribed होगा तो square का जो diagonal होगा बस जो diagonal वो diameter के बराबर होगा diameter और एक बात और बता दो अगर square की side A है तो diagonal जो होता है पाईता कोस्वरम से root 2 A आता है diameter कितना होता है root 2 into side diameter कितनी होती है 2R बस यह relation लिख लो यह नहीं पढ़ाया जाएगा आपको असली बात तो यही है जब भी कोई square किसी circle के अंदर inscribed होगा जब भी तो उसका diagonal उसकी diameter के बराबर होगा diagonal का formula होता है under root 2 into side और जो हो गया 2 into यहां से हम निकाल लेंगे पहले उनकी radius और side the area of the largest square यहां से side निकाल लीजे formula लग दीजे under root 2 into side मालूम नहीं पराबर 2 radius दे रखिए 12 so side 2 into 12 upon under root 2 एक root 2 से root 2 cancel होगेगा root 2 बचेगा square की side आ गई 12 root 2 square का area पूछ रहा है area मराबर होता है side into side 12 root 2 multiplied by 12 root 2 12 की 12 से 140 root 2 की root 2 से 2 और 144 का double होता है 208 C 288 cm square option number C is correct clear हो रही है बात देख रहा है तो बड़ा आसान है अगर आपको यह चीजें आती है बरना बड़ा मुश्किल है यह चीज याद रखो जब भी कोई square के square किसी circle के अंदर आ जाएगा तो उसकी जो डाइगनल होगी यह अंदरू 2 इंटू साइड बराबर कह सकते है 2 इंटू R अधर यह relation आपने पढ़ा है हो जाएगा काम लेकिन यह पढ़ाएगा कौन इसरी नोट कर दीजे the area of the largest triangle that can be inscribed in a semicircle बनाईए वही semicircle यह होगा semicircle largest triangle largest triangle इस तरीके से inscribed होगा बच्चो समझ लेकर इसकी जो radius है वो कह दी है radius R तो यह पूरी diameter हो जाएगी 2R सही यह 90 degree का अंगल होगा क्यों because angle in a semicircle is always a right angle angle in a semicircle is always a right angle तो इसको X माल लेते हैं इसको X माल लेते हैं R और X का relation निकालना पड़ेगा R है hypotenuse तो 2R का square बराबर कितना हो जाएगा X square प्लस X square यह हो जाएगा 4R square यह हो जाएगा 2X square 2, 2 जा 4 हो जाएगा X square बराबर हो जाएगा 2R square यह तो ऐसी निकाल लो यह X बराबर पूरा निकाल लो under root 2 into R यह relation आ गया इस triangle की side का वह एरिया कितना होता है half into base into height half तो base भी X है और height भी X है 90 degree का angle मिल रहा है नहीं मिल रहा है half इस X X की जगा रख दे रहे हैं root 2R और height की जगा भी रख दे रहे है 1 is correct, option A is correct R square is the correct answer यह question अच्छा था question number 15 देख लीजिए if the perimeter of a circle is equal to that of the square circle की perimeter क्या होती है 2 pi R, square की perimeter क्या होती है 4 into side radius, then the ratio of the areas तो इनके areas का ratio क्या होगा 2 pi R अभी बताते हैं, पहले side का ratio निकाल लीजिए और radius का पहले circle की बात करता है side को S से denote कर लो R upon S की value निकाल लो मतलब radius का और उसकी side का निकाल लो ratio 4 upon 2 pi R R ratio 2 2's are 4 यानिका 2 upon pi R ratio जो आया ठीक हो रही बात अब area का लगा area of circle और upon में आएगा area of square area of square area of circle होता है pi R square और area of square होता है side into side clear रहे बार पाई अब पाई उपर हो गया R square नीचे S into S तो हमें यह लिख सकते है R Y S का square अब यह होता है R Y S की value क्या है यह देखो साफ दिखे है यह अब यह दो हमें है 2 upon pi pi square ध्यान दीजेगा 2 का square 4 हो गया नीचे pi square हो गया 1 pi से 1 pi cancel हो गया answer हो गया 4 upon pi 4 upon pi देखते हैं क्या मिलता है 4 pi की value 22 upon 7 यानि कि option B is correct, यह question अच्छा question था, पहले radius और side का relation निकला, फिर ratio निकल दिया, 14 upon 11, यानि कि option B विल्कुल सही आ रहा है, question number 16 देखिए, a steel wire is bent, we are bent in the form of a square, encloses an area, जब एक steel का wire है, उससे हमें square बनाते हैं, तो उसमें 121 cm square area कवर होता है, तो side कितनी आ जाएगी, अब इसली बात है 11 cm, हम अचे गहें न 11 कैसे है, छोटे बच्चे नहीं हो, side into side होता है, area, side निकालने के लिए, under route निकालना पड़ेगा, area का route 11 हो गया, the same wire is bent in the form of a circle, जब same wire से circle बनाया जाएगा, तो उसकी circumference कितनी आएगी, area नहीं बुच रहे, area तो, तो पहले हम निकालते है, square की side आएए है, और square की पहले, इसकी लंबा ही निकाल गए, जितना wire square से बनाओगा, उतना ही wire तो circle में लगाओगा, क्योंकि wire तो वही है, तो perimeter मतलब, perimeter of square बराबर क्या हो गई, wire की length, length of wire, length of wire writing में मच जाओ, सवाल देखो, बहुत जब़ी करना है, 4 into s, 4 11s of 44, 44 cm, अब चाहिए उसका square बनाओ, चाहिए कुछ भी बनाओ, उसकी वही तो आईगी circumvalence, B option, option B is correct, एक question और है, ये भी देख लेते हैं, the diameter of a circle, whose area is equal to the sum, अब आपरे, आई से सवाल आते हैं तो बड़ा मत आपा, एक direct relation पड़ाया था, अगर दो circle का area, किसी तीसरे circle के area के बराबर है, तो बड़े वाले, यानि कि जो resulting circle है, उसकी radius का square, इन छोटे वाले radius के square के बराबर होता है, बताऊंगा नहीं, पहला lecture आपको याद होगा, उसको repeat कर लेना, वहाँ पर ये formula पड़ाया था, अगर दो circle का area मिला कर किसी तीसरे circle के कुल है, तो ये relation था, और square बराबर R1 का square, R2 का square, दो circle की radius दे रखी है, चालिस और एक की नौ, एक हो जाएगा चालिस का square, एक हो जाएगा नो का square, चालिस का square होता है, सोला सो, नो का square होता है, 81, योग्या सोला सो 81, लगा था, अब हमें अगर इसका निकालना है, तो R बराबर हो जाएगा, या बुच रहा है हमसे diameter बुच रहा है, इसका डबल भी करना है, पहले सोला सो 81 किसका square root है, ये पता लगाना पड़ेगा, समझ गहाँ? कि अभी बता लगाते हैं 1681 कि लॉंग डिविएन लगा देते हैं और पोर्जा इस्तिन हो जाएगा उतारा एट चार चार आठ हो गया आठ के साथ बनागा पॉर्टी वन का पॉर्टी वन का स्कॉएर है जाने कि पॉर्टी वन आंसर आ गया समझ गया है बस यहाँ पर फिनेश होते हैं 17 सवाल यह इंपोर्टेंट सवाल थे प्रैक्टिस करते रहो बस सब हो जाएगा में चीज़ है रिवीजन बच्चो अगर रिवीजन नहीं करोगे कितना ही पढ़ लो किया करोगे कॉंसेप्ट का जब तुम्हें एंड अप देर याद ही नहीं है और एक बच्चा जिसको चैप्टर आ रहे हैं उसमें रिवीजन एक भी बार नहीं कर रहा है तो चार चैप्टर वाले बच्चे के नंबर जादा आएंगे इस बात की मैं गरेंटी दे सकता हूं तो मैं यह नहीं बोला हूँ कि आप चार चैप्टर रहो आप छे आप से नेक्स लेक्चर में से के साथ बाय बाय टेक केर